तो hey guys, this is cyberishi back here with the new video on Parrot operating system tutorials. और आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं DNSMAP tool के बारे में। सो, इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें। इस वीडियो के अंदर हम लोग DNSMAP tool को यूज़ करके देखेंगे, उसका प्रैक्टिकल करेंगे और सीखेंगे कि हम उसके अंदर क्या-क्या कर सकते हैं। सो, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। सो, हम कर रहे थे DNS एनालिसिस और इन दो टूल के ऊपर मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूँ, तो वो आई बटन में आ जाएंगी, आप जाके देख सकते हैं। और आज हम करने वाले हैं DNSMAP. तो ये सीधा आपको मिल जाएगा एप्लीकेशन के अंदर, पेन टेस्टिंग में, information gathering के अंदर यहाँ पे आपको मिल जाएगा। मैंने पाथ दे रखा है इसका और हम इसको यहाँ से भी डायरेक्ट चला सकते हैं। और दूसरा हमारे पास ऑप्शन होता है कि हम जाके इसको टर्मिनल से ऑन कर सकते हैं। तो पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि DNSMAP है क्या। तो जैसा कि इसके नाम में ही छुपा हुआ है, ये Basically एक नेटवर्क मैपर है और थ्योरी के ऊपर हम लोग ज़्यादा बात नहीं करेंगे, हम सीधा प्रैक्टिकल के ऊपर चलते हैं। सो इसे ऑन करने के लिए हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो हम सीधा यहाँ पे क्लिक करके इसको ऑन कर सकते हैं, पासवर्ड डालेंगे और ये ऑन हो जाएगा, या फिर हमारे पास दूसरा ऑप्शन रहता है कि हम लोग टर्मिनल में जाए और टर्मिनल में जाके DNSMAP type करें और वो हमारे सामने शो हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे अपना टर्मिनल खोल लिया है और यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ DNSMAP और यहाँ पे उसके ऑप्शंस आ जाएंगे सारे के सारे। कुछ ज़्यादा बड़ा है नहीं इसके अंदर, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है। एक बार खुद ट्राई करके देखेंगे तो आपके सामने सारी चीज़ें शो हो जाएंगी, अच्छे से सीख सकते हैं। तो यहाँ पे ये कुछ ऑप्शंस देगा और यूसेज इसने हमें बता दिया यहाँ पे कि हमें क्या डालना है। हमें डालना है DNSMAP target domain और उसके बाद उसके ऑप्शंस हैं। तो और टारगेटिंग डोमेन होगा हमारा गूगल, सो गूगल के ऊपर हम करके देखने वाले हैं। Then ये पांच ऑप्शंस हमारे पास होते हैं हम जिसको यूज़ कर सकते हैं। तो एक एक करके इन ऑप्शंस के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले आता है hyphen W and this is to provide a custom word list basically which we can use to do a brute force attack on a targeting site, जो कि होगी हमारी गूगल। और इनकेस हमारे पास कोई वर्ड लिस्ट नहीं है सो ये डिफ़ॉल्ट अपनी वर्ड लिस्ट से ही कर देगा, बट हमें ब्रूट फोर्स अटैक नहीं करना तो हम इसको रहने ही देंगे। So we will move on next and this is hyphen R and so this is to store a result in a file for our future references. And if we don't use this option, so जो रिजल्ट होंगे वो हमारे टर्मिनल पे यहाँ पे आ जाएंगे, हम वहाँ से भी पढ़ सकते हैं, but it is better to save the result in a certain file. और बाद में पेनिट्रेशन टेस्टिंग के अंदर वो रिजल्ट काम आते हैं, so it's better to choose that option. और मूव करते हैं हमारे थर्ड पे जो है हाइफन सी। सो ये सिमिलर है अपने ऊपर वाले ऑप्शन से, बट ये है सी एस वी फॉर्मेट में और जो ऊपर वाला है वो करेगा टेक्स्ट फॉर्मेट में। एंड नेक्स्ट है हमारा hyphen D which is use to provide delay between lookups. और डिफ़ॉल्ट अगर हम इसको छोड़ देंगे तो ये होगा हमारा टेन मिली सेकेंड, यहाँ पे लिखा हुआ है मिली सेकेंड का टाइम है। और डिफ़ॉल्ट अगर हम मान लीजिए ये नहीं लगा रहे तो डिफ़ॉल्ट वो टेन मिली सेकेंड ले लेगा। एंड फिर आ जाता है हमारे हाइफन आई पे जो कि I P वगैरह को इग्नोर करने के लिए होता है। तो ये बात कर ली हमने ऑप्शंस के बारे में। अब एक बार ट्राई करके देखते हैं इसको, प्रैक्टिकल करके देखते हैं हम लोग इसका। सो ये रही वो कमांड जिसको हम यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले आ जाएगा DNSMAP, उसके बाद जो साइट है उसके बाद मैंने डाला हुआ है हाइफन आर, जो कि है यहाँ पे रेगुलर रिजल्ट फाइल। मैंने हाइफन डब्लू नहीं लगाया, मेरे को ज़रूरत नहीं है, मैंने सिर्फ हाइफन आर लगाया है, जो कि मैं अपनी रिजल्ट फाइल सेव करना चाहता हूँ। और मैंने पाथ उसका दे दिया है डेस्कटॉप, और ये मैंने दे दिया उसका पाथ। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ ये क्या है। तो यहाँ पे मैंने लगाया स्लैश डेस्कटॉप और उसके बाद स्लैश cyberishi, जो कि मेरा फाइल का नाम है, मैं उसको डेस्कटॉप पे सेव करना चाहता हूँ। अब यहाँ पे एक ऑप्शन होता है हमारे पास कि हम टी एक्स टी डालें, डॉट टी एक्स टी लगाएं, बट नहीं भी लगाएंगे तब भी फाइल टी एक्स टी में ही सेव होगी, बट इट्स बेटर हम टी एक्स टी लगा लेते हैं। और एक बार मैं एंटर हिट करूँगा तो ये स्टार्ट हो जाएगा। मैं यहाँ पे एंटर लगा देता हूँ और ये यहाँ पे स्टार्ट हो चुका। ये आई पी सर्च कर रहा है, गूगल अकाउंट और I P V four, I P V six, ये आप देख सकते हैं सामने चल रहा है ये I P V six, I P V four. तो थोड़ा सा टाइम लेगा ये, इसको मैं यहाँ पे पॉज कर देता हूँ, उसके बाद कंटिन्यू करेंगे जब ये खत्म हो जाएगा। सो इसको स्टार्ट किए बहुत टाइम हो गया था और ये खत्म होने का नाम नहीं ले रहा था, तो मैंने कंट्रोल सी दबा के इसको यहाँ पे स्टॉप कर दिया। बट रिजल्ट हम लोग देख सकते हैं कितने सारे आ गए। मुझे पता नहीं था ये और कितना ज़्यादा टाइम लेगा, इसलिए मैंने इसको बीच में ही रोक दिया। और रिजल्ट हम लोग देख सकते हैं ढेर सारे ढेर सारे रिजल्ट आए हैं। और जो फाइल हमने बनाई थी वो ये रही cyberishi डॉट टी एक्स टी। मैं इसको एक बार ओपन कर लेता हूँ और इसके अंदर के जो भी डेटा है हम लोग वो देख सकते हैं। सो ये रहा, ये सारे रिजल्ट हैं, ये हमने अपने सेव कर लिए। और उसके बाद इन फ्यूचर अगर हमें पेनिट्रेशन टेस्टिंग करनी है तो हम इन सारे रिजल्ट का यूज़ ले सकते हैं उसके अंदर, और हमारे काफ़ी काम आएगी ये डिटेल्स। सो इसको मैं यहीं पे बंद कर देता हूँ अभी, और ज़्यादा कुछ है नहीं इसके अंदर बताने के लिए। सो यही था आज की इस वीडियो में कि कैसे हम लोग dnsmap का यूज़ कर सकते हैं, dnsmap के कुछ ऑप्शंस के बारे में। सो उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर इस वीडियो से कुछ भी आपको सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दें, या फिर जिन लोगों को साइबर सिक्योरिटी या फिर एथिकल हैकिंग के अंदर इंटरेस्ट है या सीखना चाहते हैं तो उनके साथ ज़रूर शेयर कर दें। और जब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, स्टे ट्यून्ड।